अभी तक आपने पुलिस को डंडों के साथ या फिर कड़क आवाज के साथ ही देखा होगा, लेकिन INDORE के एक ऐसे पुलिसकर्मी भी मौजूद है जो अपनी अलग शैली के लिए जाने जाते हैं और समय-समय पर कविता व गीतों के कारण सुर्खियों में बने रहते हैं। अतः एक बार फिर उन्होंने INDORE को लेकर एक गीत बनाया है जो जमकर सुर्खियों में बना हुआ है। Madhya Pradesh पुलिस के एक अधिकारी को INDORE इतना भाया कि उनका INDORE प्रेम पहले कागज पर कलम के जरिए उतरा और फिर उन्होंने ही उसे सुरों में पिरो भी दिया। पुलिस अधिकारी का गाया हुआ गीत भले ही प्रोफेशनल सिंगर्स की तरह सुरीला ना हो, लेकिन उनके INDORE पर लिखे गीत के लिए उन्हें सराहना मिल रही है। दरअसल INDORE में पीटीसी में पदस्थ निरीक्षक धैर्यशील येवले पहले INDORE के अलग-अलग थानों में टीआई रह चुके हैं और हाल ही में उन्होंने INDORE के पर्यटन स्थल, INDORE के चटखारों और INDORE के लोगों की मृदुभाषी रवैये को देखते हुए एक गीत लिखा, जिसे अब सोशल मीडिया पर बखूबी सराहा जा रहा है। गीत, गजल और कविताएं लिखने के शौकीन धैर्यशील येवले की माने तो उन्हें उच्च पुलिस अधिकारियों से इस बात की प्रेरणा भी मिलती है कि हमेशा कुछ न कुछ वो क्रिएटिव करे, लिहाजा उन्होंने INDORE पर ही गीत लिख दिया और यहाँ की धार्मिक, सामाजिक और व्यक्तित्व का उल्लेख कर अपने शब्दों में कलम के जरिए कागज पर उकेरा और बाद में उसे सुरों में भी पिरोया। धैर्यशील येवले की माने तो वे उच्च अधिकारियों से आग्रह करते हैं कि वो इस गीत को किसी अच्छे सिंगर के सुरों में पिरोए ताकि ये गीत INDORE की शान बन जाए।
प्यारा है दुलारा है ये INDORE हमारा है, प्यारा है दुलारा है ये INDORE हमारा है। राजवाड़ा दिल इसका, लाल बाग भाल इसका, राजवाड़ा दिल इसका, लाल बाग भाल इसका। रेसिडेंसी शान है, कांच मंदिर अलीशान है, रेसिडेंसी शान है, कांच मंदिर अलीशान है। गांधी हॉल सवारा है, ये INDORE हमारा है, प्यारा है दुलारा है, ये INDORE हमारा है, प्यारा है दुलारा है, ये INDORE हमारा है। नेहरू पार्क निराला है, मेघदूत गार्डन आला है, नेहरू पार्क निराला है, मेघदूत गार्डन आला है। गुलावट में खिले कमल, गुलावट में खिले कमल, यशवंत सागर है निर्मल, गुलावट में खिले कमल, यशवंत सागर है निर्मल। रीजनल पार्क सितारा है, ये INDORE हमारा है, प्यारा है दुलारा है, ये INDORE हमारा है।
सराफे का स्वाद चखो, छप्पन की सौगात देखो। सराफे का स्वाद चखो, छप्पन की सौगात देखो। पोहे का खुमार है, सेव की बहार है। पोहे का खुमार है, सेव की बहार है। दूध जलेबी सहारा है, ए इंदौर हमारा है। दूध जलेबी सहारा है, ए इंदौर हमारा है। सबके बाबा खजराना, बड़े गणपति चले आना। सबके बाबा खजराना, बड़े गणपति चले आना। महालक्ष्मी की माया है, बिजासनी को ध्याया है। महालक्ष्मी की माया है, बिजासनी को ध्याया है। मल्हारी सबका सहारा है, ये इंदौर हमारा है। प्यारा है दुलारा है, ये इंदौर हमारा है। प्यारा है दुलारा है, ये इंदौर हमारा है। मालवी का मीठापन लोगों में है अपनापन। मालवी का मीठापन लोगों में है अपनापन। सफाई में नंबर वन ये शहर है नंदनवन। सफाई में नंबर वन ये शहर है नंदनवन। यारा है दिलदारा है ये शहर हमारा है। यारा है दिलदारा है ये इंदौर हमारा है। प्यारा है दुलारा है ये इंदौर हमारा है।
भावना थी आपकी?
जी, मैं गीत, गज़ल, कविताएं तो काफ़ी समय से लिख रहा हूँ। मेरी कविताएं अखबारों में भी प्रकाशित होती है। तो एक दिन मुझे बैठे-बैठे ख्याल आया कि क्यों ना अपने इतने प्यारे शहर इंदौर के लिए कुछ लिखा जाए। कुछ ऐसा लिखूँ जो जनसाधारण की ज़ुबान पर चढ़े और सुरीला हो और उसमें इंदौर के जितने डेस्टिनेशन हैं हमारे वो सारे उसमें शामिल हो। हमारी इंदौर की खासियत, हमारा थोड़ा चटोरापन भी उसमें आए, मिठास आए हमारी मालवी की। तो मेरे जहन में एक ख्याल आया था, उस पर फिर मैंने ये गीत लिखा और आप लोगों को सुनाया है।
सर, काफ़ी सुर्खियों में है क्योंकि बोल गीत जो आपने गीत लिखा है वो पूरे इंदौर को आपके गीत में लिया है, चाहे वो राजबाड़े की बात हो, सराफा की बात हो, बिजासन की बात हो, गुलावट की बात हो, पूरे गीत में आपने इस पूरे शहर को एक समर्जित कर दिया है।
हाँ जी हाँ, मेरा प्रयास यही था कि मैं अपने गीत में अपने इंदौर की जो सांस्कृतिक विरासत है, जो खान पान है, जो धार्मिक विरासतें है उसको सभी को मैं उसमें समाहित करूँ और लिखूँ। इसलिए मैंने बाबा खजराना का नाम लिया है, बड़े गणपति जी का लिया है, माँ लक्ष्मी जी है उसमें बिजासनी माता जी का लिया है, राजवाड़ा जो हमारा दिल है, राजवाड़ा इंदौर का दिल है, मैंने उसको वो लिया है और उसका भाल बताया है मैंने लाल बाग को। और उसके बाद मैंने अपने जो इंदौर को सुंदर बनाने वाले जो बाग बगीचे हैं, जैसे नेहरू पार्क का मैंने उल्लेख किया, रीजनल पार्क का मैंने उल्लेख किया है, मेघदूत गार्डन का मैंने उल्लेख किया है, ये सारी चीज़ें मैंने की। और फिर उसके बाद आता है हमारा इंदौरियों का चटोरापन। तो जहाँ इंदौर की बात आती है तो पोहे की बात, दूध जलेबी की बात आती है निश्चित रूप से, और सेव तो फिर सदाबहार है। तो फिर मैंने अपने गीत में पोहे, सेव, दूध जलेबी इसको भी जोड़ा है। और फिर बाद में फिर हमारे इंदौर के और इंदौर के लोगों की जो सबसे बड़ी खासियत है मीठापन, तो मैंने वो लिया है मालवी का मीठापन, लोगों में है अपनापन। इंदौर जैसा अपनापन पूरे भारत में क्या मुझे लगता है किसी विश्व में आपको कहीं नहीं मिलेगा। जो मीठापन, जो अपनापन इंदौर में है वो कहीं नहीं है। तो उसको मैंने उसमें अपने शब्दों में पिरोया है। और हमारे जो पास के डेस्टिनेशन है, जैसे गुलावट है, गुलावट बहुत ही अपने आप में प्राकृतिक सौंदर्य से और जहाँ कमल खिलते हैं, बहुत सुंदर उसका नज़ारा है, गुलावट को मैंने उसमें लिया है। और यशवंत सागर जहाँ से हमें जल की सप्लाई भी होती है और वो भी एक सुंदर डेस्टिनेशन है जहाँ इंदौर के काफ़ी लोग जाते हैं, आनंद लेते हैं। तो इसीलिए मैंने कहा कि यशवंत सागर है निर्मल, क्योंकि यशवंत सागर का जल भी हम लोग पीते हैं।
सर, आमतौर पर पुलिसकर्मी को अपने खुद के काम करने को करने के लिए समय नहीं मिलता है क्योंकि काफ़ी व्यस्त आपका जीवन रहता है, लेकिन इस जिस तरह से आपने गीत लिखा है।
ये बात तो सही है, लेकिन कई बार क्या होता है कि हम लोग, हमारे कई पुलिस अधिकारियों में ये कई अलग-अलग टाइप की खूबियाँ होती है। एक एक तरीके से हम अपना तनाव जो होता है, हम स्ट्रेस मैनेजमेंट भी इसको कह सकते हैं। हम अपना कुछ क्रिएटिव करते हैं, जैसे मैं कई कविताएं लिखता हूँ, हमारे कई अफसर है जो बहुत अच्छा गाते हैं, कई अफसर है जो बढ़िया पेंटिंग्स करते हैं। तो इस टाइप से हम लोग अपना थोड़ा सा तनाव का प्रबंधन करते हैं और फिर नए उत्साह से लग के अपना जो काम है, अपनी जो ड्यूटी है वो भी करते हैं। मैंने अपने आरक्षी गणों पर भी एक कविता लिखी थी। कोरोना काल में हमारे आदरणीय आईजी साहब जो है विवेक शर्मा साहब, उनके मार्गदर्शन में और उनकी प्रेरणा से मैंने एक कविता शुरुआती दौर पर गाई थी, जो जो जोश मेरे दिल में है जोश, अंधकार को चीरेंगे, जीवन ज्योत जलाएंगे, जो जो जोश मेरे दिल में है जोश। इस टाइप से थोड़ा क्रिएटिव करते रहते हैं, अधिकारियों का मार्गदर्शन मिलता है और अधिकारियों को भी अच्छा लगता है कि विभाग के लिए या जनमानस के लिए मैं ये लिखता हूँ। अधिकारियों के मार्गदर्शन और उसके कारण भी मुझे प्रेरणा से काफ़ी लिखने में।
सर अपने साथी सहयोगियों को आप कैसा मैसेज देना चाहेंगे?
सर, जिस तरह से
मैं तो ये देना चाहेंगे कि बहुत बढ़िया काम करते रहे और अपने बचे हुए समय में कुछ हम क्रिएटिव करें, क्योंकि अभी जो कोविड काल चल रहा है, इसमें तो वही फ़लसफ़ा है जीवन का कि रहे ना रहे हम महका करे बन के सदा। तो हम जो भी करें अच्छा करें जनमानस के लिए, हम जिनकी सेवा के लिए है उनके लिए करें। ज़रूरी नहीं हम स्वास्थ्य के साथ साथ हम लोगों की मनोचिकित्सा भी करें, कुछ अच्छी बातें करें, कुछ अच्छा गाए, कुछ अच्छा बोले, तो इससे क्या है मन पर, मस्तिष्क पर एक अच्छा प्रभाव पड़ता है।
सर आपका जो एक गीत है इंदौर को लेकर तो यह जनमानस तक के जाए तो उसके लेकर आप क्या प्रयत्न कर रहे हैं?
सर इसके बाद क्या मांग रहेगी आप?
मैं ये चाहूँगा कि कोई अच्छा सिंगर इसे गाए और इसका फिल्मांकन हो, तो मेरे लिए खुशी की बात होगी कि इंदौर के लिए मैंने गीत लिखा और वो इतना प्रसिद्ध हुआ।
सर आप अपने अधिकारियों को, आला अधिकारियों को अपने गीत जो आपने गीत लिखा है इसको अप्रिशिएट करने के लिए या इसका प्रचार प्रसार करने के लिए कुछ किसी तरह का पत्राचार या कुछ करेंगे कि ये आज इंदौर की हर एक आदमी की ज़ुबान पर चले जाए, इस तरह से कोई प्रयास आला अधिकारियों से निवेदन करके?
मेरे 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 अधिकारियों का प्रोत्साहन और प्रेरणा मुझे सदैव मिलती रही है। उनकी प्रेरणा और प्रोत्साहन से ही मैं लिखता रहा हूँ। मेरे अधिकारी भी मुझे बहुत पसंद करते हैं, जो मैं लिखता हूँ वो पढ़ते हैं, सुनते हैं। मैं आदरणीय जितने भी हमारे बड़े साहिबान हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि साहब लोग जो है उसे कहीं अच्छे किसी गायक से उसको गवाए और उसका फिल्मांकन भी हो। जो जो डेस्टिनेशन जैसे मैंने बोले हैं, उसके जो बोल है गीत के, मुखड़ा है और जो अंतरे है बाद में, उनमें जो बोल है उस जगहों का भी फिल्मांकन हो और पीछे गाना बजे तो बहुत सुंदर लगेगा। इंदौर का सिग्नेचर सॉन्ग हो जाएगा ये।
ठीक है सर।
यही खुशी की बात, गर्व की बात होगी मेरे लिए।
आपका नाम दीजिए।
मैं धैर्यशील येवले, अभी पीटीसी इंदौर में पदस्थ हूँ, निरीक्षक हूँ।
बता दें, ऐसे कम ही पुलिसकर्मी होते हैं जो इस तरह से कुछ कलात्मक काम करते रहते हैं। आमतौर पर देखा जाता है कि पुलिसकर्मी अपनी ड्यूटी व अपराधियों के पीछे ही लगे रहते हैं। वहीं इंदौर पीटीसी में निरीक्षक धैर्यशील येवले ने अपनी अलग कार्यशैली के लिए जाने जाते हैं। वहीं ऐसे कई और पुलिसकर्मी भी हैं पीटीसी में मौजूद है, जिनमें अपार क्रिएटिविटी मौजूद है, लेकिन अपनी ड्यूटी के कारण वह उसे जाहिर नहीं कर पाते। इंदौर से निखिलेश सोलंकी की रिपोर्ट।